हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम तो एनदर लेक्चर ओफ कारेंट एलेक्रिसिटी और टूदेश लेक्चर इस मिक्ष्ट कॉंबिनेशन रेजिस्टेंस सम् एडवांस लेबल प्रोब्लेम पिछले क्लास में सम् बेसिक प्रोब्लेम डिसकस किये थे जो कि इतना बेसिक था कि बोर्ड एक्जम के लिए क्लास टाइटेंड के लिए अप्रोपियेट है लेकिन जही मेंस और नीट यह सारे एक्जम के लिए जो सारे प्रोब्लेम जो टाइप का प्रोब्लेम आता है वो है इस टाइप का प्रोब्लेम तो पिछले क्लास क्राया था इसलिए कि आज का class समझ में आए तो जो सारे students अगर तुमने पिछला class नहीं देखे हो तो अगर basic clear है तो ठीक है अगर basic clear नहीं है तो पिछला class देख लो पिछला class में क्या discuss किया थो समझ लो फिर इस problem में आना ये सारे problem आज मैं एक के ब्याद एक कराऊंगा ये दोनों example है इसका साथ और भी problems है जो हम discuss करेंगे तो चलो हाज हम करते है part two of mixed combination of resistance and part two में आज का problem है some advanced level तो देखो इस problem को जो सारे mixed combination वाला resistance होता है अगर problem थोड़ा सा भी यह पर ऐसा आया तो हम क्या करेंगे कि हमारा बहुत सारे methods है solve करने के लिए जैसे कि इस problem को solve करने के लिए जो method है method का नाम है successive reduction method अर्थाथ हमें एक method मिल गया number one method जो है वो है successive successive reduction method अब क्या होता यह successive reduction method successive reduction method होता है कि जो दो point का बीच resistance calculate करना है हमें क्या स्ट को opposite point से शुरू करना है कि एक एक करके हम figure को redraw करेंगे और redraw करने का time हम एक एक part को क्या करेंगे कि replace करेंगे उसका equivalent resistance से तो पहले देखो यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है कि पहले जो end point है अर्था देखो a point और इस point में एक resistance है और इस point और इस point का भीच में एक resistance है चलो हम नाम दे देते हैं यह a b यह है c d e f यह सरे points है हम देखो ac और c d यह दोनों resistance देखो series में connected है क्योंकि they are back to back connected अर्था था हम इस circuit को जब redraw करेंगे तो हम क्या करेंगे देखो यहाँ पर a b जैसा था हमने draw कर दिया उसका साथ a f जैसा था draw कर दिया उसका बाद a e को draw कर लिते हैं a e को draw कर लिया उसका बाद a d को draw कर लिया A D को draw कर लिया और A C और C D इन दोनों को हम एक साथ draw करेंगे ऐसे अब सारे resistance जो है वो connection ले लिया मैंने तो यहां गया हमरा दोसरा circuit यहां पर कितना value है 6 है यह 6, यह 6, यह 6, 1, 1, 1 और इन 2 and 1 को मिला के यह बन जाएगा 3 ओहम अब देखो 3 ओहम और 6 ओहम यह 3 और 6 मिला के जो resistance होगा वो है 3 into 6 by 3 plus 6 equal to 18 by 9 equal to 2 ओहम तो हमारे जो resistance मिल रहा है इन दोनों का इन दोनों का resistance है 2 ohm तो हम क्या करेंगे देखो अभी इन दोनों को छोड़ के तुमें पेज में फिर से draw करना है यह board में हम इसको मीटा देते हैं इन दोनों का छोड़ के हम फिर से इसको टू ओहम लिख देंगे तो यह हो गया टू ओहम और बाकी सारे जो है जैसा है वैसे लिख दो यह हो गया आप देखो यह टू ओहम और वान ओहम मिला के फिर से हो रहा है थ्री ओहम अर्था था हम इन दोनों को मिटा के इन दोनों को हम मिटा के फिर से लिख सकते है कि इन दोनों की पॉइंट की बीच में ये रेजिस्टेंस है 3 Ohm फिर इस 3 Ohm और 6 Ohm प्रालेल में हैं और थाथ दोनों का एकुवेलन रेजिस्टेंस होगा 2 Ohm तो हम इसको फिर से 2 Ohm कर देंगे ये हो गया 2 Ohm इस 2 Ohm और 1 Ohm फिर से 3 Ohm हो जाएगा और फिर इस 2 Ohm में आव इस 3 Ohm में है और फिर से 3 Ohm रहा है तू ओहम और इस तू ओहम वान ओहम फिर से थ्री ओहम हो जाएगा तो फिर यह हो गया उपर का थ्री ओहम और नीचे का जो है वो है शीक्स ओहम और इस थ्री ओहम शीक्स ओहम का एकुईवेलन रेजिस्टेंस मतलब आर एवी इकुई टू हो जाएगा तू ओहम मतलब इस सार्किट का एकुईवेलन रेजिस्टेंस जो है वो है तू ओहम चलो अब इस problem को solve करते हैं यहाँ पर देखो यहाँ पर 1.5 ohm, 3 ohm, 1 ohm, 3 ohm and 6 ohm इतना resistance है इसको हम पहले क्या करेंगे? पहले इन दोनों को देखो 3 ohm and 6 ohm यह दो resistance प्रालल में है और 3 ohm and 6 ohm अगर प्रालल में है तो इसका equivalent resistance जो होगा equivalent resistance है हम इसको replace करेंगे तो यह हो जाएगा 2 ohm का एक resistance अर्थात इसको हम लेखेंगे यहाँ पर 2 ohm अब देखो इस 2 ohm and 1 ohm यह दोनों क्या है? यह दोनों सीरीज में है तो 2 ohm और 1 ohm सीरीज में है मतलब हो जाएगा यह 3 ohm अब इस 3 ohm, 3 ohm पर अलल में है तो दोनों का equivalent resistance जो होगा वो होगा 1.5 ohm अब इस 1.5, 1.5 सीरीज में है तो इन A, B का बीच में equivalent resistance जो आएगा 1.5 ohm प्लास 1.5 ohm इक्वाल टू 3 ohm ते हो गया एक सिंप्ल सा प्रोब्लेम जो की 3 ohm equivalent resistance प्रोब्लेम नंबर थी यह ऐसा है कि यह एक resistance यह एक रिजिस्टेंस और यह एक रिजिस्टेंस यहा पर भी एक रिजिस्टेंस दू रिजिस्टेंस तीन रिजिस्टेंस यहा पर एक रिजिस्टेंस यहा पर एक रिजिस्टेंस यहा पर एक रिजिस्टेंस अब इसके equivalent resistance calculate करना है हमें किस-किस point का बीच में यह point A है, यह point B है, यह point C है और यह point D है, हमें दो resistance हम calculate करेंगे यह से, क्या-क्या, एक है calculate करेंगे R, A, D, और दूसरा जो calculate करेंगे वो है R, A, B, जब और R, A, D calculate करेंगे, मतलब हम अगर A point और D point में battery को connect करते हैं, तो हमें देखना है कि इसका equivalent resistance कितना होगा, और जब हम A point का साथ B point को battery से connect करेंगे, तब हमें देखना है कि इसका equivalent resistance कितना आएगा, तो पहले R, A, D को calculate करते हैं, R, A, D calculate करने के लिए देखो हम क्या करेंगे, एक sale को A, D का साथ connect कर देंगे, तो A, D का साथ एक sale को connect कर दिया, अब देखो यहाँ पर एक resistance है इधर, और थाथ ये वाला resistance, और एक है इधर का part, जहाँ से कुछ भी current flow नहीं होगा, क्यूंकि इधर से अगर current I अंदर जाता है, तो उस current को बाहर निकलने के लिए कोई रास्ता नहीं है, अर्थत इस resistance से current का flow नहीं होगा, तो G resistance से current flow नहीं होगा, उस resistance को हम circuit से हटा देंगे, ठीक उसी तरह अगर यहाँ से current एंटर करते है आई, तो उस current को बाहर जाने के लिए कोई रास्ता नहीं है, तो हम इस resistance को भी बाहर कर देंगे, तो अगर इन दोनों resistance को हम बाहर कर देंगे, तो देखो इसका current का flow कैसा होगा, कि यहाँ से current आएगा, current इधर तक जाएगा, यहाँ से दो भाग में current बाट जाएगा, एक भाग इधर से आएगा, एक भाग इधर से आएगा, फिर दोनों भाग जोड़के यहाँ से current आ जाएगा, मतलब हमें दिखाई दे रहा है, कि यह दोनो resistance शीरीज में है, यह दोनों resistance series में है अलग से और फिर उन दोनों series combination का equivalent जो हरा है वो parallel होगा अगर इस series में इसका साथ है तो हम इस series को क्या करेंगे इस series का equivalent resistance से इसको replace कर देंगे और यहाँ पर जो resistance आएगा वो resistance होगा ऐसे 2R और यह R यह R series में है और इन दोनों को भी equivalent resistance जो आएगा वो resistance होगा 2R अब जैसे कि इन 2R और 2R parallel में है तो इस 2R और 2R को हम replace करेंगे R resistance से तो इस replace हो जाएगा with resistance R और अब देखो हमें एक series combination मिल गया जो कि 3R है तो 3R का equivalent resistance होगा 3R अर्थात A और D point का बीच में हमें resistance equivalent जो मिला वो मिला 3R अब देखो उसी circuit का दूसरा अगर 2 point हम लेंगे तो उन दोनों point का equivalent resistance हमें कितना मिलता है तो फिर से हम figure का draw करते हैं एक दो तीन resistance और नीचे से एक दो तीन resistance यहाँ से एक resistance यहाँ से एक resistance आर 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 यह भी आर आर और आर यह एक resistance आर यह एक resistance आर यह एक resistance आर कि मानलो ये point है A point और ये point है B point हमें इस A और B point का बीच में resistance कल्कुलेट करना है और तथ हम यहाँ से एक sale को connect कर देंगे अगर इन दोनों point में sale को connect करोगे तो देखो यहाँ से current पहले आएगा फिर इस तरफ flow होगा इस तरफ flow होने का बाद ये current उपर की तरफ और एक पार्ट नीचे की तरफ आएगा उपर का तरफ जो current जा रहा है यहाँ तक जाने की बाद इसका पाद फिर भी दूपाथ है एक है left की तरफ एक है right की तरफ क्यूंकि left की तरफ पुरा रास्ता open है और तक इधर current flow नहीं होगा तो हम इस resistance को यहाँ से मीटा देंगे इस resistance का कोई roll नहीं है circuit में तो current पुरा की पुरा इधर आएगा इधर आने के बाद फिर से दो पाथ है एक नीचे की तरफ एक right side की तरफ right side की तरफ जो current जाएगा और current बाहर जाने के लिए कोई रास्ता नहीं है और तक इसको भी हम हटा देंगे यहाँ से तो current इधर से आके इस current से जोड़के इधर से flow होगा ते हो गया हमारा resistance का circuit simply दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर R, R and R एक तीरन resistance सीरीज में है अर्था ताब तीनो resistance का जो part है इसको replace कर देंगे एक ही resistance से जिसका value है 3R तो इसका value हो गया 3R अब 3R and R का parallel combination तो इसका equivalent होगा 3R into R by 3R plus R equal to 3R square by 4R मतलब 3R by 4 तो इन दोनों को हटा के हम लेखेंगे एक resistance जो की है 3R by 4 तो यह resistance हो गया 3R by 4 अब तीनो resistance सीरीज में हागया मतलब equivalent resistance जो होगा वो होगा R plus 3R by 4 plus R R का मतलब है 4R by 4 4R by 4 तीनों का नीचे 4 है मतलब 4 आ जाएगा 4, 4, 8 8 and 3, 11 so equivalent resistance होगया 11R by 4 equivalent resistance कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास एक था successive reduction method आप जो method में बताऊंगा इस method को अच्छे से ध्यान रखना अच्छे से याद रखना कि ये method बहुत ही important होने बला है और ये method से बहुत ही अच्छा-च्छा सावाल जो सावाल सावाल को हम सावाल कर सकते है इस method के apply करके जो method का नाम है Equipotential Reduction Method method का नाम है Equipotential Equipotential Reduction Method इस Equipotential Reduction method को apply करके हम देखो कैसे problem को solve करते है तो इसके लिए हम circuit ड्रो करेंगे जो की है ये वाला circuit यहाँ पर हमें क्या करना होगा aim और n इन दोनों point का बीच में equivalent resistance कल्कुलेट करना होगा और इन equivalent resistance को calculate करने के लिए जो resistance का value दिया गया है वो है हर एक resistance का value है R यहाँ पर ना तो हमें कोई series मिल रहा है ना तो हमें कोई parallel मिल रहा है बीच में से ये दोनों resistance गर्वर्ट कर रहा है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर यहाँ पर हम apply करेंगे Equipotential Reduction Method अगर ध्यान से देखा जाए इस problem को तो देखो यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है कि यहाँ पर एक axis मिल रहा है इस axis इस axis को देखो और तत इस line को देखो यह जो line है इस line को देखो अगर इस line को एक mirror से replace कर दोगे और इस line को अगर देखोगे इसका डाय तरफ और बाय तरफ तो देखो डाय तरफ का जो structure है डाय तरफ में भी same structure है सिर्फ structure ही same नहीं है यहाँ का resistance का value भी same same है इसको बोला जाता है perpendicular axis perpendicular axis क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो battery को हम connect करेंगे इस point और इस point का बीच में तो मतलब current जो enter कर रहा है और current जो बाहर जा रहा है वो एक line हमें मिल रहा है इस line जो a man line है यह a man line जो है इस a इस a man line को बोला जाता है कि देखो a man line का उपर की तरफ जैसा जैसा connection है नीचे की तरफ भी वैसा ही connection है और तत यहाँ पर हम इस axis को देखे या x axis को इस axis में एक symmetry दिखाई दे रहा है और इस a man axis से भी उपर और नीचे का एक symmetry दिखाई दे रहा है problem ऐसा भी हो सकता है कि कोई भी ऐसा हो सकता है कि इस axis का symmetry है लेकिन x axis का नहीं है और इसका है इसका नहीं है और दोनों का रह सकता है यहाँ पर दोनों symmetry का example लिया मैंने कि एक ही problem बे two type के symmetry हम बता सकते हैं तो यहाँ पर mn की जो symmetry है इसको बोला जाता है parallel axis symmetry parallel axis symmetry और xy का जो symmetry है xy line के जो symmetry है जो कि current flow का साथ perpendicular है इसको बोला जाता है perpendicular perpendicular एक्सिस are symmetry है अब इस parallel xy शेट्री अगर है और अगर पर्पेंडीकुलार एक्सिस symmetry है तो इसका फाइदा क्या है तो पहले हम बताएंगे कि पर्पेंडीकुलार- apolog क्सिस symmetry का फाइदा क्या है तो देखो पार्पेंडिकुला जो एक्सिस हमें मिल रहा है और तत इस एक्सिस यहाँ पर दो रेजिस्टेंस कनेक्टेड है और और इन दोनों रेजिस्टेंस को छोड़के इधर का पाट और इधर का पाट सिमेट्रिक है अर्थात तो पहले हम परालेल एक्सिस सिमेट्रिक को बोल देदा हो परालेल एक्सिस सिमेट्रिक जो है इस लाइन का ये जो लाइन है इस लाइन का उपर के पाट और नीचे का पाट सिमेट्रिक है ऐसा symmetric होने से क्या होता है होता है कि जो symmetric resistances है अर्थत इस parallel axis के respect में अगर इसको हम number 1 लिखेंगे तो इसको हम लिखेंगे 1 prime क्योंकि यह resistance और यह resistance यह दोनो symmetric है उसी तरह अगर हम इसको 2 लिखेंगे तो इसको लिखेंगे 2 prime क्योंकि यह दोनो symmetric है और अगर यहाँ पर हम लिखेंगे तीन तो यह हो जाएगा तीन प्राइम क्योंकि यह दुनों सिमेट्रिक है और अगर हम यहाँ पर लिखेंगे चार ठीक है न यह हो जाएगा तीन प्राइम ठीक है और यहाँ पर कोई सिमेट्रिक नहीं है इसका कोई symmetry part, symmetry part नहीं है अब होगा क्या कि यह जो symmetric branch है यह branch और यह branch इन दोनों branch में से current जो होगा वो current होगा same और तत अगर यहाँ से I1 current flow होता है तो यहाँ से भी I1 flow होगा अगर यहाँ से current flow होता है I2 तो इधार से भी flow होगा I2 अगर यहाँ से current है I3 तो इधार से भी current होगा I3 अर्था symmetry जो branch हमें मिल रहा है symmetric branches में से current जो होगा वो same होगा अब perpendicular axis symmetry को देखो अगर हम perpendicular axis symmetry देखेंगे तो क्या होता है कि यहाँ पर देखो जो current flow हो रहा है I1 इधार से भी current flow हो रहा है I1 इस point का एक particular voltage है अब I1 current कितना होता है according to the Ohm's law current is proportional to the potential difference और तत इस point और इस point का जो potential difference है इन दोनों point का भी same potential difference है और क्यूंकि same current दोनों में flow हो रहा है मतलब होता है कि इस point का potential और इस point का potential same है अर्थत यहाँ पर X और Y दोनों point का potential जो है वो है same अर्थत हम इन दोनों point को same point मन के चल सकते है और इन दोनों point को हम जोड सकते है तो हम इन दोनों point को जोड के इसका resistance निकल सकते है और हम बोल सकते हैं कि यह R और यह R यह दोनों parallel में है उसी तरह यह resistance और यह resistance यह दोनों भी parallel में है और एक बात जो है वो है कि perpendicular जो symmetry है और जो parallel symmetry हमीं मिल रहा है और perpendicular symmetry मिल रहा है तो जो line symmetric line है perpendicular line वहाँ पर जितना point आएगा और थत ये point ये point और ये point ये point ये point ये point ये point का जो होता है potential जो होगा वो same होगा तो अगर इन तोनों पॉइंट का पोटेंशियल सेम होगा उसका मतलब देखो यहाँ पर जो इस पॉइंट और इस पॉइंट का पोटेंशियल दोनों का ही अगर भी डैस है और तक इस जो रेजिस्टेंस है ये रेजिस्टेंस से कुछ भी करेंट नहीं फ्लो होगा और यहां पर RR दो सिरीज, यहां पर RR दो सिरीज, यहां पर RR दो सिरीज, मतलब 2R, 2R, 2R in parallel, तो तीन रिजिस्टेंस हमें मिल रहा है, यह एक, यह दूसरा, और यह तीसरा, फ़र एक रिजिस्टेंस का वैलू है 2R, और अगर थी सिमिलर रिजिस्टेंस से कनेक्टिद इन प्रैलेल, देन दा इक्विवेलन रिजिस्टेंस, विल बी एक्वाल टू, इंडिविजूल रिजिस्टेंस बाइ 3, तो इसका इक्विवेलन रिजिस्टेंस बन जाएगा, 2R by 3, ये तीनों रिजिस्टेंस का वैलू है मनलो, R, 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 सब रिजिस्टेंस का वैलू है R, हमें कैल्कुलेट करना है एक्विवेलन रिजिस्टेंस बिटूइन A एंड B, अब देखो यहाँ पर जो सिमेट्री मिल रहा है हमें, कोई भी यहाँ पर प्यालेल एक्सिस सिमेट नहीं है क्योंकि जहां से करेंट एंटर करेगा और जहां से बाहर आएगा उन दुनों का नीचे की तरफ रिजिस्टेंस नहीं है, उपर की तरफ रिजिस्टेंस है मतलब यहाँ पर कोई भी सिमेट्री अर्थ कोई भी प्यालेल एक्सिस सिमेट्री नहीं है लेकिन यहाँ पर एक परपेंडिकुलर एक्सिस सिमेट्री है वो परपेंडिकुलर एक्सिस जो है वो है यह एक्सिस इस एक्सिस का रिस्पेक्ट में यहाँ पर सार्किट इधार का सार्किट और उधर का सार्किट दोनों सार्किट जो है वो सिमेट्रिक सार्किट है अगर इन दोनों सार्क यह होगा उसका जड़ुआ वान प्राइम अगर यह रेजिस्टेंस का नाम देते है टू तो यह है उसका जड़ुआ टू प्राइम अगर यह रेजिस्टेंस है थ्री तो इसके है थ्री प्राइम और यह रेजिस्टेंस यह के लिए है इसका लेफ्ट साइड का पार्ट और र स्वाहा ज़ीज्ड करेंट अब क्या होगा कि जो उसका जडुआ है उसका क्या होता है ile कि दीफ्रेंट एक ही है कि अगर कनेट रहेगा अगर कनेक्ट रहेगा तो करेंट का direction different होगा मतलब यहाँ पर अगर उपर की तरफ I1 current जाएगा तो यहाँ पर निचे की तरफ I1 current जाएगा अगर यहाँ पर right side में better से बाहर I2 current आता है तो इधर से I2 current इधर एंटर करेगा अगर यहाँ पर देखो I3 current है तो यहाँ पर की तरफ होगा I3 मतलब देखो हमें जो मिल रहा है कि I2 current इस resistance से भी I2 current इस resistance से भी और थत इस resistance के जो current है सीधा I2 इधर जा रहा है और जो यह दो resistance है यहाँ पर भी current I3 यहाँ पर भी current I3 मतलब I3 current इधर से इधर जा रहा है अर्थत इस branch से जो current आ रहा है वो इधार जा रहा है इस branch से जो current आ रहा है वो सिधा जा रहा है मतलब यह connection होना या ना होना एक ही बात है अर्थत हम इस connection को यहाँ पर ऐसे बना सकते हैं किस कनेक्शन को हम तोड़ देते हैं तो हम देखो मिल गया यह दोनों सिरीज हो गया और यह दोनों सिरीज हो गया अब अगर इन दोनों सिरीज को रिप्लेस करोगे तो इस सार्किट कैसे बनेगा देखो इन दोनों को अगर हम रिप्लेस करेंगे तो यहां पर यह दोनों इस्टन्स भी सीरिज में है तो यह दोनों भी बन जाएगा इन 2R एंड आर प्रालल में है तो 2R एंड आर को अगर प्रालल में करेंगे तो यह हो जाएगा 2R by 3 अर्थत हम इसको लिख सकते है दोनों को हटा के यहाँ पर लिख सकते है 2R by 3 अब आर आर एंड 2R by 3 सीरिज में है तो हम यहाँ पर आर लिखेंगे प्लास यहाँ पर आर लिखेंगे यह आर मतलब 3R by 3 आर मतलब 3R by 3 इकूल्ट हो जाएगा 3 3 3 6 8R by 3 तो इन तीनों रेजिस्टन्स का वेलू जो मिल गया हमें भीलो हो गया 8R by 3 यह हो गया प्रालेल में 8R by 3 अब इसका एकूइवेलेंट रेजिस्टन्स कैल्कूलेट करेंगे तो 1 by R एकूइवेलेंट इकूआल टू 3 by 8R प्लास 1 by 2R 1 by 2R का मतलब 4 by 8R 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 LCM यह हो गया 7 मतलब R एकूइवेलेंट जो हैं मिल गया वो हो गया 8R by 7 लास्ट प्राब्लम जो है आज का वो है कि यहाँ पर दोनों पूइवेलेंट का बीच में हमें आर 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 सारे रेजिस्टेंस का वैलू है आर और हमें इस ए और बी पॉइंट का बीच में रेजिस्टेंस कैल्कूलेट करना है यहाँ पर हमें दोनों टाइप का सिमेट्री देखाई दे रहा है एक है परपेंडिकुलर एक्सिस सिमेट्री इस एक्सिस का रेस्पेक्ट में और हमें है प्राणेल एक्सिस सिमेट्री इस एक्सिस का रेस्पेक्ट में यहाँ पर हम स्रिफ perpendicular axis को calculate करेंगे और perpendicular symmetry को use करेंगे according to the perpendicular axis symmetry यह point, इस point और इस point इन तीनों point का potential same है अगर तीनों point का potential same है तो इस resistance को हम यहाँ से छोड़ा के इधर join कर सकते है इस resistance को हम यहाँ से छोड़ा के इधर join कर सकते है इस resistance को यहाँ से हटा के हम क्या कर सकते है इधर join कर सकते है इस resistance को यहाँ से हम हटा के इधर जोइन कर सकते है और ये रेजिस्टेंस जो है इन रेजिस्टेंस से कारेंट फ्लो नहीं होगा क्योंकि दोनों पॉइंट सेम पोटेंशियल में है यहाँ से भी कारेंट फ्लो नहीं होगा दोनों पॉइंट में सेम पोटेंशियल है अब देखो यहाँ पर R and R मिला के यह बान जाएगा R, Y, 2 अर्थत यह हो गया R, Y, 2 यहाँ पर R, R मिला के यह भी हो गया R, Y, 2 यह भी हो गया R, Y, 2 इधर यह भी हो गया R, Y, 2 और इधर यह दुनों मिला के हो गया R, Y, 2 अब इस चेन को देखो R, R, 2, R, 2, R मतलब तीनों मिला के इधर हो गया 3R तो यह सारे रेजिस्टेंस को छुड़ा के हम यहाँ पर लिखेंगे कि यह है 3R और इधर का भी पाट देखो यह तोनों तीनों का रिफ्लेश में यह बन जाएगा 3R और इन दोनों का रिफ्लेश में यह हो जाएगा टोटाल 2R अब 2R, 3R, 3R इस तीनों का एक्विलेंट जो होगा उसका रिफ्लेश प्रोकेल है 6R by 7O तीन है इसका इक्विलेंट रिजिस्टेंस जिख्लेश खिर रिफलेश ठल एजशेंस राएबाओकाण क्विलेश झाल उघ्लम केवादब रिफ्लम सक्विलेश में ज़ रेबचाउ क्विलेश में जसकंचाऊई सबस्साचाः सूब्साय्